हाय एवरीवन, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। कतर की कोर्ट ने हमारे आठ रिटायर्ड Indian Navy के ऑफिशियल को ऑफिशियल्स को death penalty दी है और ये न्यूज़ जैसे ही पब्लिक डोमेन में आता है वैसे ही इंडिया में स्पेसिफिकली आपके मिनिस्ट्री ऑफ External Affairs में एक खलबली सी मच जाती है। अगर आप इस पूरे न्यूज़ को पढ़ेंगे तो आपको एक चीज़ समझ में आया कि हमारे जो आठ रिटायर्ड या एक्स नेवी के ऑफिशियल्स हैं या पर्सनल्स हैं, इनके ऊपर क्या चार्जेस लगाया गया है ये अब तक डिस्क्लोज नहीं किया गया है। ये इस पूरे घटना का सबसे अजीबोगरीब चीज़ है या एग्जाम्पल है, जहाँ पे कोर्ट के बारे में हमें ये पता होता है कि अगर हम कोर्ट में जाएंगे तो वहाँ पे एक बहस होता है जहाँ पे कि क्या सही है क्या गलत है, एविडेंसेस को प्रोड्यूस किया जाता है। लेकिन जिस बेसिस पे जो कतर की जो सरकार है या जो उनके कोर्ट हैं वो किस तरीके से या किस चीज़ को बेस मान के वो हमारे आठ नेवी के ऑफिशियल्स को death sentence सुनाए हैं, इसके बारे में अब तक पब्लिक डोमेन में कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं है। और जैसे ही ये इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में आता है, हमारे External Affairs मिनिस्टर का एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और बहुत ही कंसर्निंग रिप्लाई आता है, जहां पे स्पेसिफिकली वो प्रेस रिलीज करके कहते हैं कि we are deeply shocked by the verdict of death penalty and are awaiting the detailed judgement. आप समझ सकते हैं कि एक सरकार है वो कुछ लोगों को death penalty देते हैं, लेकिन किस बेसिस पे देते हैं उसके बारे में कुछ भी बताया नहीं जाता है। क्या उनके ऊपर चार्जेस है, क्या उन लोगों ने गुनाह किया था, इसके बारे में कहीं से भी कोई डिस्कशन या कहीं से भी कोई इन्फॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में नहीं बताया गया है, नहीं दिया गया है। जितने भी जो हमारे एक्स नेवी के ऑफिशियल्स हैं उनको solitary confinement में रखा गया, मतलब क्या है कि उनको एक अलग सा सेल दिया गया है जहाँ पे वो अकेले रहते हैं। परहैप्स ये सबसे हार्डेस्ट फॉर्म ऑफ पनिशमेंट हो सकता है किसी भी आदमी के लिए, जहाँ पे आपको 24 घंटा 24/7 एक आइसोलेटेड सेल में रखा जाएगा और क्या आपके ऊपर चार्जेस हैं ये आपके फैमिली मेम्बर्स को भी नहीं पता है, ये आपके सरकार को भी नहीं पता है। जो हमारे रिटायर्ड नेवी के ऑफिशियल्स थे वो ओमान में एक कंपनी है जिसका नाम Dara global technologies and consultancy services है, जो कि खुद भी एक डिफेंस सर्विसेज में थी, वो डिफेंस सर्विसेज प्रोवाइड करते थे। और इस कंपनी का जो ओनर था वो खुद भी आपके ओमान के नेशनल का था और वो एक रिटायर्ड ओमान के जो एयरफोर्स हैं उसके वो रिटायर्ड स्क्वाड्रन थे। जब आ, हमारे इंडियन ऑफिशियल्स को या जब हमारे रिटायर्ड नेवी ऑफिशियल्स को अरेस्ट किया जाता है पिछले साल August के महीने में, तो उस वक्त जो इस कंपनी के ओनर होते हैं, यानी कि जो इस कंपनी को ओन करते हैं, जो खुद भी एक ओमान के नेशनल थे, उनको भी अरेस्ट किया जाता है। लेकिन उनको फिर कुछ टाइम के बाद यानी कि August के महीने में हमारे जो एक्स नेवी नेवी ऑफिशियल्स हैं उनको अरेस्ट किया जाता है। लेकिन नवंबर के महीने में जो इस कंपनी के जो हेड होते हैं उनको रिलीज़ कर दिया जाता है। और जिस तरीके से हमारे जो नेवी के ऑफिशियल्स हैं उनको अरेस्ट किया गया, उनको स्पेसिफिकली 30 August को अरेस्ट किया गया था 2022 के 2022 में। और ये अरेस्ट जो किया गया था वो कतर के जो इंटेलिजेंस एजेंसी है या सर्विसेज हैं उन लोगों ने इनको अरेस्ट किया था और 30 August को अरेस्ट किया गया था। और जो हमारे इंडियन एम्बेसी थी उसे जानकारी मिली थी सितंबर के महीने में। और जो सबसे पहला जो टेलीफोनिक कॉन्वर्सेशन का अलाउ किया गया था वो 30 सितंबर को किया गया था। यानी आप समझ सकते हैं August से लेकर सितंबर, मतलब ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको एक महीना के बाद आपको अलाउ किया जाता है अपने फैमिली मेंबर से बातचीत करने के लिए। और जो सबसे पहला जो हमारे काउंसलर एक्सेस होता है, काउंसलर एक्सेस का मतलब होता है कि जो इंडियन एम्बेसी ओमान में है, कतर में है, यानी कि जो हमारे इंडियन एम्बेसी कतर में है, वहाँ से जब कोई ऑफिशियल जाते हैं और जाके जब अपने लोगों से मिलते हैं तो उस पूरे प्रोसेस को कहते हैं काउंसलर एक्सेस। तो वो सबसे पहला जो काउंसलर एक्सेस था वो थर्ड अक्टूबर को ग्रांट किया जाता है। इन सब चीज़ों को अगर आप बहुत ही क्लोजली मॉनिटर करेंगे तो कुछ चीज़ें हैं जो आपको बहुत साफ समझ में आएंगी। वो ये है कि ये जो पूरा प्रोसेस है, ये पूरा प्रोसेस ही एक बहुत ही अजीबो गरीब और एक बहुत ही क्लासिक एग्जाम्पल है जहाँ पे कोर्ट आपको पनिश कर रहा है लेकिन वो आपको बता नहीं रहा। और दूसरी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का इसमें रोल काफ़ी सिग्निफिकेंट है, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। एक तो जिस तरीके से इन, इन जो हमारे नेवी के ऑफिशियल्स थे उनको अरेस्ट किया गया, उसके काफ़ी लंबे दिनों के बाद जो हमारे एम्बेसी थी कतर में उनको बताया गया। तो इस पूरे प्रोसेस में अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, हमारे मिनिस्ट्री ऑफ External Affairs अगर अपने लोगों को नहीं बचा पाएंगे तो जो हमारा रेपुटेशन बिल्ड हो रहा है वर्ल्ड वाइड, इस पे काफ़ी एक बड़ा डेंट पहुंचेगा। क्योंकि अगर अभी का अगर आप सिचुएशन को अगर आप कंपैरिजन करते हैं तो एक तरफ रशिया यूक्रेन का वॉर चल रहा, दूसरी तरफ हमास और इसराइल का वॉर चल रहा। तो पहले हमास ने अटैक किया, फिर उसके बाद रिटेलिएशन में फिर इसराइल ने अटैक किया, वो अपने जो भी उनके लोगों के लोगों के ऊपर अटैक हुआ था उसको वो डिफेंड कर रहा है। इनफैक्ट डिफेंड क्या कर रहा, जो पैलेस्टीन के जो कॉमन सिविलियंस है वो उसको भी मार रहा। तो इस बीच में ये एक हमारे पास सिचुएशन आ जाता है जहाँ पे एक हमारे पास एक बहुत क्लासिक एग्जाम्पल है जहाँ पे हम अपने आप को डिफेंड करें, हम दुनिया के सामने अपने पॉइंट ऑफ व्यू को रखें, दुनिया के सामने अपना हम एजेंडा को रखें। और अगर इस प्रोसेस में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का अगर कहीं से भी फेलियर हो जाता है तो वो एक बहुत ही बड़ा डेंट हो जाएगा हमारे देश के ऊपर, हमारा जो ग्रोइंग सुपर पावर है, हमारा जो इमेज एक बिल्ट हो रहा है पूरे दुनिया में, उसके ऊपर काफ़ी एक बहुत बड़ा डेंट पहुंच जाएगा, एक बहुत बड़ा नुकसान पहुंच जाएगा उस इमेज को। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं उसके लिए माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.